Hello children, today I am teaching you English small cursive A, A for Apple तो हम ये A for Apple ये जो बुक है ना English Writing Cursive Small Letters ये बुक है हम इसमें ये वाउक करेंगे A for Apple का ये मैंने ओपन किया तो ओपन करने के बाद ये पेज निमल 14 है 1 for 14 हम 1 for 14 का पेज निकाल लेंगे ये हैं क्लास वर्क, ये है डेट अब ये आपको देख रहा है A for Apple ये small cursive का A for Apple है बट इसमें आप देख रहा है ये Curve नहीं है तो हम पहले हम इसमें Curve बनाएंगे ये देखिए है ये जो बना हुआ है ना इसपर pencil नुट करेंगे इसको हम ऐसे, ऐसे इसपर pencil हम ऐसे नुट करेंगे यह देखिए कर्व बना दिया मैंने इसमें कर्व बना हुआ नहीं था तो यह आपको बनाना है अपने हाथ से यह देखिए यह मैं इसमें पैंसिल कर रही हूं तो यह पूरा स्कर्शिव बन रहा है कर्व बन रहा है आपको दिख रहा है यह देखिए यह देखिए मैं बना र यह होगई थार्ड लाइन फिर यह होगई सेक्इंड लाइन यह मैंने बना दिया पॉइंट, हम्में ए बनाऊँगी यह बन गया ए यह बन गया एक यह प्रॉपर तू पॉइंट लगा के हम्में ए बनाना आप कि यह तो पॉइंट लगा रहहा है थार्ड लाइन से तुन नाइन में है इसके बाद मुझे यह ऐसे करके ऐसे बनाना इंड में देखिया बिल्कुर लाइन से टच करना है आपको और नीट एंड ख्लीन बनाना है यह ऐसे सर्कल बनाया ऐसे गुमार डिया ट्वन बनाया सर्कल बनाया इसको कपर लेके गये नीचे टच कर दिया यह मैं इसे उपर ले गए, ऐसे गोल किया, इसे यह नीचे लेके छोड़ गया, यह देखिए, यह बन गया, ए, ठीक है, आपको यह जो पैंसियो से बने हुए नहीं ले, इसको आपको इसको बनाना है अपने हाथ से, यह हो गया, क्लास वा, इस पेज पर आएं गया, पेज न इसमें भी आपको ऐसे ही करना है, यह प्रॉपर नहीं बना हुआ है, आपको इसे प्रॉपर बनाना है, ऐसे ही, चिक है, और यह पूरे पेज में पहले आप यह थर्ड लाइन पर पॉइंट बनाएंगे, फिर फिर आप बना लेंगे, और फिर आप बनाएंगे, यह देखि चीक है यह आपको वर्ग करना है बुप में बुप का नाम मैंने आपको बताया है English Writing Cursive Small Letter यह बुप में आपको यह वर्ग करना है चीक है और बुप नहीं हो तो आप अपनी रफ कॉपी में यह वर्ग करेंगे टू पेज आपको A4 एपल बनाना है थैंक यू